हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज हम आपको यह बहुत प्यारा सा डिजाइन बताने वाले हैं यह देखने में जितना प्यारा है बनाने में भी उतना ही आसान है तो चलिए बनानाय स्टार्ट करते हैं मैंने आपको समचाने के लिए इसमें सोला पंदेर डाले हैं और यह देखे सबसे पहले लाइन फ्रेंड्स आपने पूरी सीधी बुननी है इस तरहां परस्ट लाइन सीधी बुन लिजिए देखे मैंने परस्ट लाइन पूरी सीधी बुन ली है फ्रेंड्स अब हम सेक्ड लाइन बुनेंगे यह देखे एक भी ना बुनें और यह देखे एक और यह दो इन दो फंदो को इस तरह से सीधा बुनेंगे फिर एक बल डालेंगे फिर एक बार और फ्रेंड्स हम इसमें से सीधा बुनेंगे इस तरह देखे फिर इन दो फंदो को पीछे से सीधा बुनेंगे देखें दो फंदो को पीछे से इस तरह सीधा बुनेंगे और एक बल डालेंगे फिर दुबारा से सीधा बुनेंगे फिर इन दो फंदो को पीछे से सीधा बुनेंगे फिर बल डालेंगे और फिर एक बार और सीधा बुनेंगे फिर इन दो फंदो को इस तरह पीछे से सीधा बुनेंगे, फिर एक बल फिर एक बार और सीधा बुनेंगे इस तरह फिर इन दो फंदो को पीछे से सीधा बुनेंगे, फिर एक बल फिर एक बार और सीधा बुनेंगे, दो फंदो को पीछे से सीधा बुनेंगे, एक बल डालेंगे, फिर दुबारा से सीधा बुनेंगे, फिर इन दो फंदो को इस तरह थोड़ा सा लूस कर सकती है, देखें इस तरह, देखें पीछे से सीधा बुनेंगे, फिर एक बल डालेंगे, फिर दुबारा से सीधा बुनेंगे, और लास्ट वाला फंदा उल्डा बुन देजिए, यह हमारी सेक्ट लाइन इस तरह से कंप्लीट हो गई देखें, तीन-तीन के जोड़े आ गए, आप दे लाइन है देखे अब यह तीन तीन है ना फ्रेंट्स यह देखे एक बिना बुने और यह देखे यहां से इस तरह देखे फ्रेंट्स अब हम फोर्थ लाइन बुनेंगे एक बिना बुने और यह देखे तीन फंदे ना इसके बीच में से यहां से फ्रेंट्स हम एक बड़ा सा प्सकी को फंदां बनाएंगे अिक उपन अह्य में इस तृष्य घुंच से सीध हैं पोसा प्षे से हैं प्रोसा सों में पångल पेछे सीध हैं देखिए फिर यहां से हर तीन पंदों के पीछ़े से पंदा निकालिए और इन तीन पंदों को इस तरह पीछे से सीधा बुन दिजिए इन तीन फंदों के पीछे से भंदा निकाल ये, और इन तीन फंदों को पीछे से सीधा बुंदी जिए, तीन फंदों के पीछे से। इस तरह, फिर आपने इन तीन फंदों को पीछे से सीधा बुलना है, इस तरह, फिर इन तीन फंदों के पीछे से, फिर इन तीन फंदों को पीछे से सीधा बुन लेजिए, और लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे, इस तरह, इस तरह हमारी चार लाइनी कम्प्लीट हो गई है, कि फ्रेंट्स आप यह हमारे दो दो के जोड़े रहे गए हैं, अब इसे कैसे बुनेंगे, एक भीणा बुनें, और इन दो फंदों को देखे इस तरह, पीछे से, सीधा बुनेंगे, और देखे एक बल लेंगे, फिर इसी के अंदर दुबारा फ्रेंट्स हम इस तरह से बुनेंगे, यह देखे, आप इन दो फंदों को पीछे से सीधा बुनेंगे, एक बल लेंगे, और फिर फ्रेंट्स दुबारा इसी में सीधा बुनेंगे, यह देखे दो फंदो को पीछे से सीधा बुनेंगे, एक बल लेंगे और दुबारा इसी में बुनेंगे, यह देखें फ्रेंट्स, दो फंदो को एक साथ बुनेंगे, फिर एक बल डालेंगे, यानि कि हमने इन दो फंदो के तीन फंदे बनाने हैं, इस तरह यह देखें, एक बुन लिय पिर बल लेदेजैंगे, पिर दोबारा से इसलिए में जो सोपे, थे बल फिर दोबारा से इसलिए में बन लिए पिछे बदु हैं यो मैं को बटुण बनाना खांप फीर के बंदोट बनने harmonल चांजड़ घ्राय की सिरक आप स्थिर, ऍच्छे आ गए हैं या देखे dafür बिना बुनए और बुच्प जाए आड़े इन bets नहें तीन फंदों के बीच में श् Console भीच में से यहां से लेगे एस तरह बड़ा फंदा और इन तीन फंदों को विना से लिए से सीधा बुनेंगे तेन फंदों में डालने इस तरह तीन पंदों इस तरह डाले तो नहीं आ जाएगा रामसे पिछे से एक बड़ा सा फंदा और इन तीन फंदों को इस तरह पीछे से आपने इस तरह सीधा बुन आए फिर देखिये इसके बीच में से निकाली है बड़ा पंदल फिर आपने इन तीन पंदों को है इस तरह से अरफ के पंदों को इस तरह भीटे सीधा पुनेंगे । फिर देखिये इन तीन पंदों के पीछे से एक보다 पंदा निकालेंगे और इन तीन फंदों को जैसे हमने नीचे बुना था बिल्कुल उसी तरह हम इस लाइन को कम्प्लीट करेंगे देखे यानि कि हमने अब दो बनाने इन तीन फंदों के पीछे से एक पंदा बनाया बड़ा सा फिर इसके बाद यह जो हमारे तीन फंदे हैं इन तीन फंदों को पीछे से इस तरह सीधा बुनेंगे देखे पीछे से एक बड़ा पंदा निकालिए और फिर यह देखे इन तीन फंदों को इस तरह पीछे से सीधा बुन दीजिए और लास्ट वाला फंदा उल्टा बुनेंगे बस फ्रेंट्स अब आपने इसके उपर सिर्फ उपर की दो लाइनी ही रिपीट करनी है और आपका डिजाइन कितना प्यारा सा त्यार हो जेगा ये देखें और अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्स फर वाचिंग प्यार आपको ये दो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर की देखें